उत्रप्रदेश की राजथानी लखनव सिर्थ डॉक्टर राम उनुहर लोया संसान के हॉस्पिटर ब्लॉक में इलाज करवाने वाले मरीजों को अपड़ा छटका लगा है आम आदमी पर महंगाई की मार दिन बदिन बढ़ती जा रहे हैं सरकारी हस्पिटालों में भी गरीबों को मुफ्ट इलाज नसीब नहीं होगा देश के सबसे बड़े सूबे उत्रप्रदेश की राधानी लखनव सिर्थ राम उनुहर लोया संसान के हॉस्पिटर ब्लॉक में अब कुछ दिनों बाद मुफ्ट इलाज की सुविधा खत्म हो जाएगी संसान के समान यहां भी मरीजों को सभी शुलक देने पड़ेंगे यहीं नहीं OPD में ना तो दवाएं मुफ्ट मिलेंगी और ना ही मुफ्ट चांच हो सकेगी इसके अलावा इलाज के लिए बनने वाली एक रुपे की पड़्ची के लिए मरीजों को अब एक हजार रुपे चुकाने होगे हलांकि यह पड़्ची छे माहिने तक मानने रहेगी जो जाज पहले मुफ्ट में होती थी उसके लिए बैसे देने होगे अगर मरीज भर्टी हुआ तो थाईसो रुपे प्रति दिन के हिसाब से बुक्तान करना होगा नए नियम जल्द ही लागू हो जाएंगे और यह अभी बस लोया अस्पताल में ही लागू होगा अभी तक लोया हॉस्पिटल के ब्लॉक में मरीजों को एक रुपे की परची पर इलाज मिल रहा था जबकि संस्थान में ऐसा नहीं है हॉस्पिटल ब्लॉक भी संस्थान की अधीन ही है लेकिन अभी तक यहां मरीजों से चांच और भट्टी शुल्क नहीं लिया जाता अफसरों का कहना है कि 400 बेट के हॉस्पिटल ब्लॉक में रोजाना डेढ़ हजार से ज्यादा मरीज ओपीडी में आती है संसान ने शासन को पत्र भेज कर हॉस्पिटल ब्लॉक में भी संसान के समान शुल्क लगाने की बात कही थी शासन इसे मन्जूरी देते हुए आदेश चारी कर दिया है आदेश में अमर्जेंसी निशुल्क लिखने की बात की गई है अब मरीजों को 100 रुपे OPD में इलाज के लिए चुकाने होगे महीं इस मामले में CMS डॉक्टर राजन भटनागर का कहना है कि हॉस्पिटल ब्लॉक में संसान की नियम लागू करने के संबंद में लोया संसान प्रिशासन को फिलाल आदेश नहीं मिला है शासन के आदेश के मताबिक विवस्था लागू कर दी जाएगी महीं MS विक्रम सिंग ने बताए कि नई विवस्था लागू करने में थोड़ा समय लग सकता है सौफ्टर में बदलाव करने होंगे इंफरस्ट्रक्चर और मैन पावर की भी ज़रॉत होगी इसके साथ ही कई दूसरे बतलाव भी होंगे नई विवस्था लागू होने तक पुरानी विवस्था के तहट मरीजों को मुफ्त में इलाज बिलता रहेगा आपको बता दी लोया संसान में लोया हस्पितल के विले का आदेश साल 2019 में ही चारी कर दिया गया था इसके साथ ये द्वैसला लिया गया था कि दो साल तक होस्पितल के सभी विवागों में मुफ्त इलाज की विवस्था लागू रहेगी अब दो साल बीतने के बाद भी होस्पितल ब्लॉक में भी संसान की नियम लागू करने की तियारी की जा रही है इस खबर में फिलाल इतना ही तमाम अप्डेट्स के लिए आप बने रहें One India Hindi के साथ